नमस्कार, मैं Dr.Jhanak Saklecha. कई पेशेंट्स हमसे पूछते हैं कि मैडम, हमने unwanted kit की एक या दो टैबलेट ली है और उसके बाद ही हमें bleeding start हो गई है, तो क्या हम अब बाकी की तीन गोलियाँ ना लें? देखिए, unwanted kit या mtpkit या फिर मिफेजेस्ट किट सभी में पांच गोलियां रहती हैं। एक गोली होती है mifepristone की और बाकी की चार गोलियां होती हैं मिसोप्रोस्टॉल की। अब जो ये mifepristone की सिंगल टैबलेट होती है, इसका काम होता है जो प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन रहता है उसके एक्शन को रोकना। और ये जो प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन रहता है ये प्रेगनेंसी कंटिन्यू रखने के लिए बहुत ही ज़रूरी हार्मोन रहता है। यानी अगर प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन ब्लॉक हो जाएगा, उसका एक्शन रुक जाएगा, तो आपकी प्रेगनेंसी या फिर कहें आपके बेबी की ग्रोथ भी रुक जाएगी। इसके अलावा जो बाकी की चार गोलियां होती हैं मिसोप्रोस्टॉल की, उनका काम होता है यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शंस करवा के जो मटेरियल है उसको बाहर निकलवाना। तो जब कोई महिला एक गोली mifepristone की ले लेती है, वैसे तो एक गोली mifepristone की लेने के बाद बहुत ही कम महिलाओं को bleeding start हो, ज़्यादातर महिलाओं को सिर्फ स्पॉटिंग होती है। लेकिन बाय चांस अगर आपको bleeding अच्छे से स्टार्ट हो भी गई है तो भी आपको बाकी की चार गोलियां लेनी है। अगर आप पांच गोलियां जो किट में रहती हैं वो नहीं लेते तो हो सकता है कि आपका अबॉर्शन इनकम्प्लीट रह जाए, जिससे आपकी बच्चेदानी में इन्फेक्शन होने के चांसेस रहते हैं और आपको अगर फ्यूचर में प्रेगनेंसी प्लान करना होता है तो उसमें भी प्रॉब्लम आ सकती है। इसलिए हमेशा पूरी पांच गोलियां लें। bleeding एक गोली से स्टार्ट हो गई हो या दो गोली से या तीन गोली से, उससे बिल्कुल भी फ़र्क नहीं पड़ता, आपको पांचों की पांचों गोलियां लेनी हैं। I hope इस video के द्वारा आपके इस सवाल का आपको जवाब मिल गया हो। इसके अलावा आपकी कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमसे ज़रूर पूछें, हम जल्द ही उसका जवाब देने की कोशिश करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Till then take care, be healthy and safe. Thank you so much.